अगर आपके पास Redmi 10A या 12C या कोई और मोडल है तो उसके अंदर आप Lock Screen Fingerprint को किस तरीके से Remove कर सकते हो आप यहाँ पर देख सकते हो मैं Screen को Off करता हूँ और मैं यहाँ पर Fingerprint पर Place करता हूँ तो मेरा यहाँ पर Screen है अलोग हो जाती है इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हो तो इसको हम किस तरीके से Remove कर सकते हैं इसको Remove करने के लिए सबसे पहले हमको अपने फोन की साइटिंग को Open कर लेना है जैसे फोन की साइटिंग को Open करेंगे उसका दर मैं नीचे जाना है नीचे जाने के बाद Password and Security क उप्षिन शोग आफ इस पर टैप कर देना है Fingerprint को उप्षिन शो जाएगा इस पर टैप कर लेना आपका जो भी पैटन हो इसको यहाँ पर ड्रो कर देना है यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं बारबर कर रहा हूँ, लेकिन मेरे यहाँ पर स्क्रीन अनलोक नहीं हो रही, तो इस तरह के साथ अपने फोन में भी इंगर प्रिंट को रिमूब कर सकते हो, अगर वीडियो अच्छी लगिए तो वीडियो को लाइक, सेर, सब्सक्राइब करें, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, जब तक के लिए, बाई